वहे गुच्च का खाल सा वहे गुच्च की फतह अकाल पुर्ख हर कनविच वास करता है जिमें उसने आप तपदे होई थमतों प्रहलादनू बचाया उसे तरह अकाल पुर्ख अपने सब जीजनतदा पालन हारा है उस अकाल पुर्ख ली एक कोई वड़ा कम नहीं पर साधिया नजरां विचे उदे कीते होई कार्ज चमत कार्थों काट नहीं लग दे अजेही ही एक कटना पाकस्तान दे मंगल डैम ते कम कर दे एक पठान नड़ बापरी एक कटना ऐनी अचरस सी कि 39 दिसंबर 1995 मेनू देश विदेश सपलीमेंट अजीत अखवार विच वी शपी उस पाकस्तान दे पठान ने दस्या के गिलगत तों दास को मेल दूरी ते एक छोटी जेही बस्ती विच उस दा रहन वसेरा सी उना दे कार्विच आम तोर ते पत्थर दा तबे ते ही रुटी बनोन दा रिवास सी ज धपैरतों के अपनी करवालीतों रोटी मंगी उसने पठान केंदा ओवी जल्दी ही रोटी लेके आगी जदो पठान ने रोटी खान वास्ते एक टुकडा तोड़ेया ताकी देखिया कि जो रोटी उस दे थाड़ी विच पैई सी और विचकारों कच्ची सी बाकी सारी रोटी पकौन दा सारिया रोटी विचकारों कच्ची रख दी है उस पठान दी बेगम ने कहा मैं तहाँ नू दसना पूल गई नवा तवाले अंदा सी पता नहीं की गल विचकारों तबाता पदा ही नहीं रोटी नू सेकी नहीं पेंदा बाकी सारी रोटी वधिया पक जा तवा पोरा वी विचकारों गरम नहीं हुंता बेगम दी गाल सुन के उस पठान नुज कीन न हुया पठान ने कहा तुम मेरे समने पका जोदो उस दी बेगम ने उस दे समने रोटीप काई तवा भी बिलकुल उसे तरा दी कच्ची रही तवा विचकार तो बिलकुल वी गरम नहीं हुया पठाने देखे बड़ा हैरान हो गया उस पठाने हाथ विचह थोड़ा लाके बड़ेते आनाल होडी होडी तवा पनना शुरू कर दिता जो तो तवा तोड़े आ गया तो जो इस विचो निकल के समने आया उसनों देखे पठान ते उस दी कारवाली दी हरानी दी कोई हादना रही जित्थों रोटी कची रहंदी सी उसे थां तो तवे विचो एक छोटा जिहा सलेटी रंग दा कीडा निकले आ जो की बिलकुल जिऊंदा सी बिलकुल सही स्रामत सी जेडा तवा एहनी आगो परतबदा रहा फिर वी उस तवे विचो जीव जिऊंदा सी उस जगा तो तवा बिलकुल विनी सी तप रहा हुन जदों ही कटना पड़ी ता सतकुर महराज दे बचन चिते आगे सैल पथर में जनतो पाए ता का रिजग आगे करता रहा इस तो अगे हुन बोलन वास्ते कुछ शब्द नहीं रह जान दे उस दियां ओही जाने वाही गुर्ची का खाल सा वाही गुर्ची की वते